भारत माता की कुडचिया, नन्ना सहोधरा सहोधरिया रिगे, नमश्कार गळुप मा काली के आशिरवाद से जागरेत देवस्थान की भुमी पर ये जनता जनार्दन के दर्शन का मुझे आउसर मिला है कुडची की इस धर्ती ने वीर योद्धाओं का सौर्य देखा है चत्रपती सिवाजी महाराज का सूशासन देखा है अब आज यहां विक्सित भारत के लिए विक्सित करनाटका का मंत्र गुंज रहा है कुछ महिने पहले भी मुझे बेड़गावी आने का आउसर मिला था तब पूरे रास्ते माताओं और बहनों ने मुझ पर जिस तरीके से अपना आशिरवाद बर्शाया मैं इसे कभी भी भूल नहीं सकता आज यहां फिर आपका अपार्शने के विराट जनसागर इस पेंडल के बाहर भी उतने ही लोग में देख रहा हूं आपका यह पार्शने यह आपका अपना पन करना तका के लिए कुछ कर्ग गुजरने के मुझे प्रिरणा देता है आपका इतनी बड़ी संख्य में यहां आना यह इस बात को पुरी ताकत से कह रहा है इबारिया निर्धारा इबारिया निर्धारा बहुमत दा बीजेपी सरकारा साथियों आजहादी की लड़ाई हो या फिर राष्ट के विकास का इतिहास जब भी मात्रु शक्ति के योगदान की चर्चा आएगी तो बेलगावी का नाम आता ही आता है वीर योद्धान कित्तुर रानी चिन्नमा और संगोडी रायना का शाहरिया सभी राष्ट भहत्तों के लिए अमर प्रेरणा लेकर आता है चत्रपती सिवाजी महराज का कुशल नेत्रुत्व हमारी पीडियों को राष्ट भक्ति के लिए प्रेरित करता है इसे मैं सवभाग्य समझता हूं कि बीजेपी सरकार को राज हंस गड़ किले में सिवाजी महराज की भग्य प्रतिमाद स्थापित करने का आउसर मिला है भाई और भेनों आज मैं आपके बीच बीजेपी के एक समरपित कारकरता के रूप में आया हूं आपके साथी के रूप में आया हूं आपके हम सफर के रूप में आया हूं आज बीजेपी दुनिया की सबसे बड़ी राजनितिक पार्टी है तो इसमें बेड़गावी के इस पूरे क्षेत्र का बहुत बड़ा योगदान है आपने बीजेपी के विचार और विस्तार दोनों को अपने आसिरवात से सींचा है एक छोटे से पौधे को पटबुख्ष मनाने में आप सबने बहुत बड़ा योगदान दिया है आज मुझे हाँ अनेक बरेष्ट साथियों की याद आना बहुत स्वाबावीक है उनके अथक परिस्रम से ही भाजपा आज यहाँ पहुँची है आज जब डबन इंजिन सरकार है तब भी अनेक बरेष्ट साथि दिन रात मैदान में डटे है ऐसे हर साथि को उनके पुर्शार्थ को वाजपा के लिए उनके समर्पन को उनकी तपस्या को आदर पुर्वक नमन करता हूँ साथियों करना टका में ट्रेडिशन भी है और टेकनोलोजी भी है यहां स्टार्ट अप और संस्कृति एक साथ सोसक्त होती है यहां भारत की पुरातन और नूतन पैचान एक साथ सम्रद्ध होती है यह डबल इंजिन से होने वाले विकास का अदभुत मोडल है भाजपा ने हमेशा जन सेवा को राष्ट्र सेवा माना है जनता को जनारदन का रूप माना है आज जब बेड़गा भी आया हूं तो आपके बीच इसी भाव के साथ आया हूं दस माई को आपको करनाटका को देश का नमबर बन राज्य बनाने के लिए बोट करना है दस माई को आपको करनाटका में डबल इंजीन सरकार की वापसी के लिए बोट करना है और साथ्यों मैं करनाटका के एक सेवक के रूप में करनाटका के लिए बहुत कुछ करना चाहता हूं आप मेरा साथ दोगे ना आप मुझे आशिरवाद दोगे ना मेरे लिए करनाटका बहुत महत्वपुण राज्य है और इसलिए मुझे आपके आशिरवाद चाहिए मिलेंगे ना भरपूर आशिरवाद मिलेंगे माताओं बेहनों के आशिरवाद मिलेंगे नव जमानों के आशिरवाद मिलेंगे किसानों के अशिर्वात मिलेंगे साथ यो भाजपा ने करना टका के विकास के लिए नई उर्जा और पुराने अनुभावों के मेल से एक मजबूत टीम तयार की है ये टीम आने वाले आज़ादी के अमरितकाल में करना टका के विकास के हमारे रोड में पर काम करेगी अमरितकाल के संकल्पों को ससक्त करने के लिए इस टीम को आपके आशिर्वात चाहिए आपके आशिर्वात मिलेंगे ना बरपूर आशिर्वात मिलेंगे ना पहले से जादा अशिर्वाद मिलेंगे ना यह आपका उत्सा उमंग बता रहा है इबारिया इबारिया निर्धारा बहुमत्ना बीजेपी सरकारा इस संकल्प को हमें मजबूती देनी है साथ क्यों आपने देखा है कि बाजपा से पहले जोड तोड से बनी सरकारों का पूरा जोड सरकार बचाये रखने पर ही रहता था अस्थिर सरकारों के उस कालखंड से करनाटका का बहुत नुक्सान हुआ है यह मैं अपने पीड़ा आपको बता रहा हूं जी मेरा दर्द बता रहा हूं करनाटक जैसा सम्रुद्ध महान प्रंपरवाला राज्य राज नीतिक अस्थिरता के कारण खरीद बेच की राज नीतिक अकारां यहां के नौजवानों के सपने चूर चूर हो गए और इसलिए करनाटका को सबसे पहली जरूरत है वो एक स्थीर राज नीतिक दल एक मजबूत बहुंबत वाली सरकार पूर्ण बहुंबत वाली सरकार करनाटका को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए भाजपाही एक स्थीर और मजबूत सरकार दे सकती है साथियों भगवान बस्वेश्वर हमारी आस्था के केंद्र में है उन्होंने ऐसे कालखंड में मानवता को लोक तंत्र और सामाजिक न्याय का रास्ता दिखाया जब चारों तरफ इन मुल्यों के प्रति अंधकार दिखता था साल 2014 में जब आपने हमें सेवा का आउसर दिया तब भी देश में ब्रस्टाचार की हिंसाव और अरारजात्त्या का चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था पिछले नव वर्षों में भगवान बसमना की सीख पर चलते हुए हमने सबका साथ सबका विकास पर बल दिया आप याद कीजिए कॉंग्रेस के करप्षन काल में गरीब दलीत वंचीत पिछडे आदिवासी हर कोई अपने हक से वंचीत था सस्ते राशन की योजना लंबे समय से हमारे देश में थी लेकिन कॉंग्रेस के करप्षन काल में लाभार्थी को राशन गरीब के पेट का राशन वो भी पूरा नहीं मिलता था इस अन्याय का सबसे बड़ा भुक्त भोगी हमारे SC, ST, OBC इस समाच के हमारे भाई भैन इसके भुक्त भोगी थे डबल इंजिन सरकार ने इस अन्याय को दूर किया आज करना टका के लाखों परिवारों को पूरा राशन मिल रहा है मुप्त राशन मिल रहा है साथियों कॉंग्रेस के करप्षन काल में करीबों के घर तक में गोटाले ही गोटाले होते थे इसका बहुत बड़ा नुक्सान भी हमारे दलीत आदिवासी पिछडे SC, ST, OBC इन समाच के लोगों को उठाना पड़ा इस अन्याय को दूर करने के लिए हमारी सरकार ने करना टका के गरिबों के लिए साथ लाख गर स्विकृत किये हैं और यह काम तेजगती से चल रहा है और मैं मेरे हर गरिब परिवार को कहना चाहता हूं जिसके पाथ अपना पका घर नहीं है उनको मैं कहना चाहता हूं कि जिस तेज़ी से काम चल रहा है आपकी बारी भी बहुत जल्दी आ जाएगी उनको भी पक्का घर मिलेगा सात्यों हमारे देश में बहुत बड़ी संख्या में बंजारा समुदाय गुमंतू अर्द गुमंतू समुदाय है लेकिन कॉंग्रेस ने कभी इस समुदाय की भी सूद नहीं ली केंद्र में हमारी सरकार मनने के बाद ही इस समुदाय के लिए विशेश कल्यान बौड का गठन किया यहां करनाटका में भी बंजारा लंबानी समाज के लाखों साथी रहते हैं हजारों लोग तांडा बस्तियों में रहते हैं इतने दसकों तक कॉंग्रेस की सरकारे रहें लेकिन इनकी मदद के लिए कॉंग्रेस ने ठोस कदम नहीं उठाये उनका जीवन बदलने के लिए बड़े फैसले स्थाई कदम डबल इंजिन सरकार ने ही उठाये हजारों परिवारों को उनके संपत्ति के हकुपत्र बीजेपी सरकार ने ही दिये हजारों तांडा बस्तियों को कुरुबा हट्टी को हमने राजस्व गावों की पहचान दी है ऐसे कदमों से बिजली पानी गैस गर ऐसी अनेक स्विजाओं का इन साथियों तक पहुचना आसान हो पाएगा साथियों बीजेपी पूरी इमांदारी से गरीब के लिए बंजारा समुदाय के लिए दलीतों पिछडों के लिए पूरी समर्पन भाव के साथ काम कर रही है और मैं देख रहा हूं मेरी बंजारा समाज की माताय बैने में आशिरवास देने के लिए बहुत बड़ी ताजाज में आजाई हैं मैं आपको परनाम करता हूं और भाईयों बहनों हम तो इस अमाज के हर भर के लिए इतना काम कर रहे हैं दिन आपका उत्थान हो आपका विकास हो इसलिए कॉंग्रेस एक ही काम कर रही है मोधी को गालिया दो आए दिन मोधी को गालिया देना आपके यही काम जो भी गरीब दलीतों पिछणों के लिए काम करता है कॉंग्रेस उसे ऐसी ही नफरत करती है यहां बेड़गावी में ही बाबा साथ अंबेड़ करने बताया था कि कॉंग्रेस उन्हें कैसी कैसी गाली दे रही है कि बेड़गावी में कहां था बाबा साब ने खुद रहें कॉंग्रेस ने बाबा साहिब को क्या नहीं कहा था आप सुनकर के राड़ हो जाओगे यह कॉंग्रेस तब से ऐसी है क्या कहा था कॉंग्रेस बाबा साथ को देश्न दोई कहा कॉंग्रेस बाबा साथ को असूर कहा को उपको कथ पुतली कहा कि डिक्षनेरी में जितनी गालिया थी तरही बाबा पर उन्हों लेत पर साधी भाईयों कॉंग्रेस तब भी वेसी थी कॉंग्रेस आज भी वेसी है कि साथियों कि जगद गुरु बस्वेस्वरा ने कि जाती और पंत के नाम पर होने वाले बेद भाव का विरोद किया था वक्त कनकदास ने सामाजिक सद भाव का संदेश दिया और जाती के नाम पर आपस में ना लड़ने की सीख दी महा कभी कुवेंपु ने करनाटका के नाड़ गीते की रचना की इसमें उनोंने करनाटका को सर्व जनांग दा सर्व जनांग दा शांतिया तोटा यानि समाज के सभी वर्गों का सुन्दर बगीचा बताया था समाज के अलग अलग वर्गों से आने वाली सभी महान हस्तियों ने समानता और एक दूसरे को समान देने की ही सिखती है लेकिन साथियों ये बहुत दुखद है कि इतने महान लोगों की धर्ती पर कॉंग्रेस के कुछ नेता दूसरों को गाली देने का ही काम करते रहते हैं करनाटका की परंपरा में विश्वास रखने वाले लोग बस्वेश्वरा, कनकदास, कुवेंपू और उनके जैसे महान लोगों के निवाई, ऐसे लोगों को कभी माफ नहीं करेंगे भावियों बेहनों, क्या आप कॉंग्रेस को माफ करोगे? क्या कॉंग्रेस को माफ करोगे? ये गाली कलोज करने वालों को माफ करोगे? समाज को नीचा दिखाने वालों को माप करोगे, समाज के अंदर बटवारा करने वालों को माप करोगे, ये प्रस्ताचार का खेल करने वालों को माप करोगे भाई और बहनों जब जीवन की मुल सुविधाय पहुंचती है तो सबको न्याई मिलता है एब बसवन्ना ही थे जिनों ने महिलाओं को सामाजिक आर्थिक और आध्यात्मिक विशोंग में अधिक भागीदारी के लिए प्रोथसान दिया लेकिन आजहादी के बाद कॉंग्रेस के लंबे शासनकाल ने भारत में माताओं बहनों का जीवन बत्तर कर दिया स्कूल कॉलेज के अभाओं में हमारी बेटियां सिक्षा से दूर थी संपत्य का अधिकार सबको था लेकिन सबसे अधिक बंचीत हमारी माताओं बहने थी टॉलेट के अभाओं में भी सबसे ज़्यादा परेशानी हमारी माताओं बहनों को होती थी बीना गैस कनेक्शन के धूएं में जिंद्गी बिताने के लिए भी हमारी माताओं बहने ही मजबूर थी साथियों जिस दल का आधार और विचार सिर्फ और सिर्फ परिवारबाद हो जो सिर्फ करप इको सिस्टिम पर निर्बर हो वो जमीन से जुड़कर काम नहीं कर सकता आज जब आपने माता और बैनों की सेवा के लिए समर्पित भाजपा सरकार मनाई है डबल इंजीन के सरकार मनाई है तो इसका प्रभाव हर तरब नजर आ रहा है हमारी सरकार ने जो पौने चार करोड घर बना कर दिये है उसमें से तीन करोड से अधिक गर माताओं बैनों के नाम पर रजिस्टर है और आप जानते हैं आजकल जो सरकार घर बनाती है इसकी कीमत कई कई लाख रुपए है कभी अभाव में जीने वाली लाखों बहने आज पीएम आवास योजना की मालिक बनी है घर की मालिक बनी है और घर की कीमत जब लाखों में है तो मेरे लिए गर्व की बात है कि आज ऐसी करोडों माताएं लख पती दीदी बन गई है लख पती दीदी आईश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपया तक के मुप्त इलाज की शुविदा का लाभ भी बड़ी संख्या में हमारी बेहनों को मिला है हर गर जल योजना हो उजवला गैस कनेक्शन हो गर गर टॉइलेट हो इन अभियानों से बेहनों को सुविदा भी मिली है सम्मान भी मिला है और हमार यहां उत्तर पुदेश में तो मेरे काशी में तो जिसको जहां टॉइलेट बने न वहां माताव बेहनों ने बौड लगाया है इसका नाम अब रखा दिया इज्जदगर देखिए क्या भावना है इसलिए पूरे देश में बेहनों का आशिरवाद बीजेपी को सबसे अधिक मिलता है इसलिए करनाटा की बेहने आज गर-गर जाकर के एकी बात कह रही है हर माता बेहन बोल रही है इबारिया निर्धारा इबारिया निर्धारा बहुमद्दा बीजेपी सरकारा साथियों कॉंग्रेस के करप्षन कल्चर का सबसे अधिक नुक्षान देश के छोटे किसानों को भी जेलना पड़ा है वोट पाने के लिए कॉंग्रेस ने लंबे समय तक कर्जमाफी के काड़ खेले लेकिन छोटे किसान उनको तो बैंक का दरवाजा भी कभी देखने को मिला नहीं बेचारे को कर्ज कहां मिलेगा अरे उसका तो खाता भी नहीं खुला था इसलिए उनको कर्जमाफी का तो कोई लाब मिलता ही नहीं था कर्ज माफी के नाम पर कॉंग्रेस अपने ही लोगों की तीजूरिया भरती थी ये कॉंग्रेस के काम करने का तरीका था लेकिन किसानों के लिए समर्पित डबल इंजिन सरकार ने पी एम किसान सम्मान निदिश शुरू की किसानों के हक का पैसा शीदा उसके बैंक एकाउंट में पहुंचने लगा आप कल्पना कर सकते हैं सिर्फ बेड़गावी जिले के किसानों के बैंक खातों में पी एम किसान सम्मान निदि का करीब तेरा सो करोड रुपिया पहुंचा है इतनी बड़ी राची केवल इस एक जिले में आई है कॉंग्रेस की सरकार होती ते सारा पैसा लूट जाता कभी किसानों तक नहीं पहुंचता साथियों कॉंग्रेस ने हमारे कोपरेटिव के साथ कैसा वहवार किया है मैं आज ये भी आपको याद दिलाना चाहता हूं क्योंकि एक शेत्र है जहां कोपरेटिव का बहुत काम रहा है हमारे कोपरेटिव ग्रामिन महिलाओं किसानों की ताकत है इसके बावजुद उनके साथ सो तेला वहवार किया जाता था जब टेक्स शूट थी की बात आती थी तो हमारी सहकारी समित्यों के साथ बेद्भाव किया जाता था लेकिन अब हमारी सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर को भी टेक्स शूट का लाब दिया है इससे उनके पास जादा पैसे की बचत होने लगी है इस बदलाव से मैनुफेक्टरिंग करने वाली और करने वाले के लिए नहीं सरकारी है इसका एक और द्वरान है गन्ने की खेती के साथ उन्होंने क्या किया कि इस छेत्र की पहचान तो सक्करे जिले सक्करे जिले के रुप्वे होती है कि यह हमारे जीवन में मिठाज भोलने वाले किसानों की भूमी है लेकिन कॉंग्रेस के करप्शन काल में गन्ना किसान हर सिती में परिशान था सूखा पड़ गया तब गन्ना किसान परिशान पैदावर बढ़ गई तब गन्ना किसान परिशान पैदावर गड़ गई तब गन्ना किसान परिशान एक तो कॉंग्रेस के काल में एफ़ार पी कम मिलता था दूसरा गन्ने का बकाया सालों साल तक चलता रहता था कई सहकारी समितियां बिलकुल ठप हो गई थी बीजेपी की सरकार ने गन्ना कोपरेटिव उसे ससक्त करने के लिए कदम उठाए इसी वर्ष के केंद्र के बजेट में दस हजार करोर रुपे की मदद गन्ना सहकारी समितियों के लिए ताइक की गई प्रयास यही है कि गन्ना किसानों को समय पर भुक्तान हो सके साथियों हमने चीनी के अलावा भी गन्ने का भैकल्पिक उप्योग को भी बढ़ावा दिया दुनिया में गन्ने से इथेनोल बनाने की तक्नीक बहुत पुरानी है पहले आ गई थी कि 2014 से पहले के दस सालों में कॉंग्रेस की सरकार सोई हुई थी ना तो इथेनोल उत्पादन पर फोकस किया और नहीं गाड़ियों में इथेनोल के उप्योग के लिए नीतिया बढ़ाई बीजेपी सरकार ने बीते नव वर्षों में गन्ने से इथेनोल का रिकॉर्ड उत्पादन किया है इसके चलते गन्ना किसानों को बहतर कीमत मिली अब हम पैट्रोल में 20 प्रतिशत इथेनोल बैलिंग के तरफ बढ़ रहे हैं जो पैसा देश से बाहर जाता था वो पैसा अब किसानों के पास जा रहा है भाई और भेनों मोदी ने कॉंग्रेस के करप्शन काल कैसे अनेक रास्ते बन कर दिये हैं कॉंग्रेस याने करप्शन करप्शन का काल उनके खाते में जमा है करप्शन का काल हमारे खाते में जमा है अम्रित काल इसलिए कॉंग्रेस परेशान है जहां जहां से उनको मलाई मिलती थी मोदी ने वहां ताले लगाए हैं और इसलिए ये दिन रात माला जपते हैं माला दिन रात क्या कहते हैं मोदी तेरी कबर खुदेगी मोदी तेरी कबर खुदेगी ये कॉंग्रेस वाले मोदी की कबर खुदने में लगे हैं और देशवासी कमल खिलाने में लगे है और मैं देख रहा हूं भाईयो आज मेरा इस तीसरा कारकम है इस चुनाव में मैं पहला दीन है लेकिन इन तीनों कारकमों को देख करके मैं कह सकता हूँ कि करनाटका की जंता ने पक्का कर लिया है करनाटका की जंता पहले से अधिक ताकत से एक भाजपा की मजबूत और सीर सरकार बनाडेकला फैसला कर चुकी है और तबी करनाटक के हर कोने से आवाज आ रही है गाह हो या शहर हो गली हो या महला हो एक ही आवाज आ रही है ये बारिया अंदिर धारा ये बारिया अंदिर्धारा बहम्मद्दा बीजेपी सरकारा ये नाग चप्पे चप्पे में सुनाई दे रहा है कमल ही करनाटका की सम्रद्धि का प्रतीक है बीजेपी के पास ही विकास का रोड मैफ है दस मैई तक हमें रुकना नहीं है ठकना नहीं है हमें हर गर जाना है जाएंगे ना गर गर जाएंगे पोलिंग बूथ में हर मद्दाताओं को मिलेंगे बाजपा की बात बताओगे करनाटका सरकार की जनता की बलाई के कामों की बात बताओगे अच्छा मेरा एक काम करोगे क्या है मेरा एक काम करोगे आप जरा हाथ उपर करके बोलो तो पता चलेगा मेरा एक काम करोगे करोगे प्रॉमिस पक्ता करोगे सब कोई करोगे लेगी ये मेरा नीजी काम है करना पड़ेगा करोगे करोगे देखिये ये मेरा नीजी काम है मेरे दिल से जुड़ा हुआ काम है मेरी भावनाओं से जुड़ा हुआ काम है मेरे करना टगा के भाई बेन मुझे पताईए करोगे न गर गर जाओगे मेरा एक काम करोगे देखिये दस मई के पहले हर मद्दाता के पाँच जाना है और जाकर के उनको कहना है कि कुड़ची मैं दिल्ली से आपके सेवक मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको नमस्कार भेजा है ये मेरा संदेश पहुंचाओगे मेरा नमस्कार पहुंचाओगे घर गर पक्का पहुंचाओगे जब आप मेरा नमस्कार पहुंचाओगे हर परिवार से मुझे आशिरवाद मिलेगा तो मुझे काम करने की नई ताकत मिलेगी आपके लिए मैं बहुत आभार व्यक्ता करता हूँ, मेरे साथ बोलिए भारत माता की बारत माता की बहुत बहुत धनवाद सबके साथ सबका विकास हैंबा मूला मन सो इगा कुडचीयली प्रधानी नरेंदर मोधियोरू तम्म भाषण वन्ना मुक्सितरू अल्ली जनारली उत्साहा वन्ना तुम्बु वन्ता केलसा वन्ना माड़िदरू अल्ली जनारली उत्साहा वन्ना तुम्बु वन्ता केलसा माड़िदरू जो प्रधानी नरेंदर मोधियोरू इगास्ट्वे कुडचीयली यबरटीयली नड़दूत समाविश्दली भागे आगी मात्रना ड़ता प्रती मने मनेगु होगी हेड़तीरल वा इदू नन्न भावने मत्तु रुधयक के सम्मंदी सिद्धू अन्नू अन्ता मातनना मोधिया उर हेड़ता इदू भावनात्मक कवागिरू अन्ता इचारवना प्रस्ताप माड़ी दू एमोश्टनल आगी अधरा जोतेगे मत्ते कॉंग्रेसनला कुट की दरू